Hello and welcome to Bhukkad joint. आज मैं आप लोगों के लिए मटर पनीर की सब्ज़ी लेकर आई हूँ और वो भी सूखी वाली। सूखी वाली के साथ मज़ेदार बात क्या होता है ना कि बहुत ही झटपट से बन जाता है और इन सर्दियों में जबकि मटर का सीज़न आ रखा है, वाह क्या कहने, वो फ्रेश मटर की जो सब्ज़ी होती है ना, मज़ा ही आ जाता है। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग पैन में तेल लेंगे। इसे बहुत भी ज़्यादा तेल इसमें नहीं लगता है, थोड़ा सा तेल डालिए और इसमें थोड़े क्यूमिन सीड का तड़का और फिर प्याज। प्याज को हम थोड़ा सा भून लेंगे कुछ इस तरह से। हल्का सा ये ब्राउन हो रहा है, देखिए इतना ब्राउन कर लिए। अब इसमें हम लोग डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे भून लेंगे ताकि हमारा जो अदरक लहसुन का कच्चापन है वो बस ख़त्म हो जाए, ज़्यादा भी नहीं भूनना है। अब इसमें सूखे मसाले जैसे हल्दी, क्यूमिन, कोरिएंडर, रेड चिली, नमक, ये सारे मसाले डाल के साथ ही साथ टमाटर भी डाल दीजिए और इन सबको भून लीजिए। इसमें पानी देने की कोई आवश्यकता नहीं है, ये जो टमाटर का पानी है उससे ही अच्छी तरह से ये पकेगा। इसको अभी हम लोग को पकाना है टमाटर थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक। यूँ ही पकाएंगे, थोड़ा सा कवर कर देंगे ताकि हमारा जो टमाटर है वो अच्छी तरह से पक जाए। बस थोड़ी देर के लिए, अराउंड थर्टी सेकेंड के लिए इतना ही। और देखिए हमारा टमाटर जो है काफ़ी अच्छा सॉफ्ट होने लगा है। तो अब इस समय हम लोग इसमें डालेंगे ग्रीन पीस। ये जो है ये फ्रेश ग्रीन पीस जो आते हैं वो है। इन सर्दियों में कोशिश कीजिए आप फ्रेश वाला ग्रीन पीस बना के खाएं, बहुत मज़ा आएगा। साथ में थोड़े से बटर डाल दीजिए, बस छोटा छोटा दो क्यूब्स मैंने डाल दिया और इसे ढक दीजिए। करीब करीब हम लोग इसको पाँच मिनट तक ढक कर के पकाएंगे और पाँच ही मिनट में इन बिटवीन थोड़ा सा देख लेंगे, ज़्यादा पानी छोड़ रहा है तो उसको थोड़ा सा हल्का सा ओकेजनली हम लोग स्टर कर लेंगे ढक्कन खोल के और चेक करते रहेंगे कि हमारा जो मटर है वो पका या नहीं। देखिए कितना पानी छोड़ चुका है ये और अभी और भी पानी छोड़ेगा। अब इस टाइम पे क्या है कि फ्लेम को हम लोग हाई रखेंगे ताकि हमारा जो अब पानी है वो अच्छी तरह से जल्दी जल्दी सूख जाए। देखिए पानी हमारा पूरा टमाटर का जो पानी था वो सूख सा गया है। इस समय हम इसमें डाल देंगे पनीर। छोटे छोटे क्यूब्स में काटिएगा, बहुत भी ज़्यादा बड़े बड़े पनीर इसके क्यूब्स मत रखिएगा क्योंकि हमारा मटर भी तो छोटे साइज़ का होता है ना। तो इस तरह से, और फिर इसको फ्लेवरफुल बनाने के लिए इसमें कसूरी मेथी डालिए, थोड़ा हल्का सा स्टर कर लीजिए। देखिए, एकदम झटपट से बनने वाला है। और फिर अंत में इसे गार्निश कर लीजिए आप धनिया की पत्ती के साथ। और इसे आप सर्व कीजिए, साथ में पराठे या पूरी खाइए। वाह, मज़ा आ जाता है। और मज़ेदार यही है ना सबसे ज़्यादा ये कि इतनी ज़्यादा झटपट से बन जाने वाली ये रेसिपी है। और इसको गार्निश कीजिए थोड़ी सी धनिया पत्ती के साथ। तो देखा है ना, बिल्कुल आसान सा, बस बनाइए और एंजॉय कीजिए पराठों के साथ।